आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। GTA को लेकर Confusion क्यों है, इसका जवाब आज मुझे मिल गया है। क्योंकि मार्केट में जितनी किताबें हैं उन किताबों में GTA को गलत पढ़ाया जा रहा है। मार्केट में काफ़ी लोग उन किताबों से पढ़ा रहे हैं तो वो अपडेट होकर नहीं पढ़ा रहे, तो काफ़ी टीचर्स मार्केट में गलत पढ़ा रहे हैं। लेकिन मैं आज आपकी सारी जो दिक्कतें हैं GTA को लेकर वो दूर कर दूंगा इस वीडियो में। अगर आपको पता है जो GTA होता है, जिसे हम बोलते हैं Goods Transport Agency, इस पे कंसेप्ट जो लगता है वो रिवर्स चार्ज का लगता है। ठीक है, इसे एक एग्जाम्पल से समझो, फिर मैं बताऊंगा क्या Confusion और क्या सॉल्यूशन है। भाई जब GST आया लो तो सेक्शन नाइन थ्री आया। सेक्शन नाइन थ्री ने क्या बोला कि लेट सपोज यहां पर एक GTA है, ठीक है, जो एक कंपनी को सर्विस दे रहा है, मान लो फिनटेक्स को सर्विस दे रहा है। तो गवर्नमेंट ये कहती है कि भाई जनरल रूल ये होता है GST कलेक्ट करने का कि भाई फॉरवर्ड चार्ज में हम GST कलेक्ट करेंगे, मतलब जो सर्विस प्रोवाइडर है, ठीक है ना, जो सर्विस प्रोवाइडर है वो अपना दस हज़ार का बिल बनाएगा, उस पर GST लगाएगा बारह सौ रुपये और कंपनी ग्यारह हज़ार दो सौ की पेमेंट कर देगी। ये है सेक्शन नाइन वन, ठीक है ना, जो चार्जिंग सेक्शन हमारा कहता है। लेकिन जब कंपनी से ग्यारह हज़ार दो सौ की पेमेंट कर देती थी तो ये GTA क्या करता था, सारे GTA नहीं, कुछ GTA क्या करते थे कि ये बारह सौ रुपये गवर्नमेंट को जमा ही नहीं करते थे। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला कि भाई जो GTA की सर्विस होगी उस पर आरसीएम लगा देंगे। लेकिन जो बड़े-बड़े GTA हैं उन्होंने इसका विरोध किया। उन्होंने कहा नहीं भाई साहब, आप मेरे रिसिपिएंट को परेशान मत करो, उससे मत बोलो कि रजिस्ट्रेशन कराए टैक्स जमा करे, मेरे को जो ऑप्शन दिया जाता है एफसीएम का वही ऑप्शन दो फॉरवर्ड चार्ज का। गवर्नमेंट ने कहा चलो ठीक है, अगर तुम एफसीएम में जाना चाहते हो तो तुम एफसीएम में चले जाओ, लेकिन आप कितने परसेंट GST दे देना, बारह परसेंट GST दे देना। यहाँ पर जो फिनटेक्स है उसे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये बारह परसेंट पे ग्यारह हज़ार दो सौ का बिल आएगा, वो बारह सौ रुपये का आईटीसी क्लेम कर लेगी। ठीक है जी, जो बारह परसेंट का रेट है। यहाँ पर GTA को भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि GTA क्या कर रहा होगा, यहाँ पे अपने ट्रक खरीद रहा होगा या कोई और गुड्स या सर्विस ले रहा होगा, उसका आईटीसी ले लेगा। लेकिन कब? जब वो बारह परसेंट से फॉरवर्ड चार्ज में टैक्स दे रहा होगा। ये कहानी है। एक दूसरा GTA है जो कहता है नहीं साहब, ना मैं रजिस्ट्रेशन कराऊंगा ना मैं रिटर्न फाइल करूंगा, मुझे कुछ नहीं करना है, आप जो मेरा रिसिपिएंट है उसे ही बोलो टैक्स जमा करने की। तो हमने कहा ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आप क्या करना पाँच परसेंट पे, क्या जी पाँच परसेंट पे, ठीक है ना, <clears throat> बिल बनाना, ठीक है ना, पाँच परसेंट पे बिल बनाना, लेकिन आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, सारी जिम्मेदारी किसकी है, कंपनी की। तो ये क्या करेगी, पाँच परसेंट का कंपनी आईटीसी ले लेगी और पाँच परसेंट से ही आरसीएम में जमा कर देगी, ठीक है। तो ये दो तरीके थे जिससे GTA टैक्स होता था, ये सब लोगों को पता है। सर अगर ये GTA अपनी जो भी सर्विस दे रहा है और वो सिर्फ और सिर्फ आरसीएम में है, तो क्या वो ट्रक का आईटीसी ले पाएगा? आंसर इज नो, क्योंकि भाई तुम्हारी सारी सर्विस कैसी है जिस पर सामने वाला टैक्स दे रहा है और रेट भी कितना है, पाँच परसेंट, तो हम तुम्हें कोई आईटीसी नहीं देंगे। लेकिन इस कंपनी का क्या दोष, तो इस कंपनी को तो आईटीसी मिलेगा। ये दो तरीके चल रहे थे, लेकिन क्या हो जा रहा था, बहुत गड़बड़ हो जा रही थी। गड़बड़ क्या हो रही थी कि कई बार ये जो GTA होता था ये अपनी जीएसटीआर वन में, ठीक है, अगर रजिस्टर्ड है, बेशक आरसीएम सामने वाले को देना है, लेकिन ये अपनी जीएसटीआर वन तो डालता ही था। जीएसटीआर वन में डालता था तो ये आरसीएम कई बार पे करते थे, कई बार भूल जाते थे, बड़ी दिक्कत थी। तो ये जो GTA वाले हैं इन्होंने क्या चीज बोली कि भाई साहब आप हमें भी जो फॉरवर्ड चार्ज का ऑप्शन है वो दे दो। गवर्नमेंट ने कहा दे तो रखा है, बारह परसेंट का ऑप्शन है तो सही। कह रहे नहीं बारह परसेंट बहुत ज़्यादा है, जैसे तुमने आरसीएम वालों को पाँच परसेंट का ऑप्शन दे रखा है, हमें भी ऐसे ही पाँच परसेंट का ऑप्शन दे दो। तो गवर्नमेंट ने इनकी बात मान ली, और ये बात कब मानी गवर्नमेंट ने इनकी? गवर्नमेंट ने इनकी बात मानी तेरह जुलाई दो हज़ार बाईस को। डेट याद रखिएगा, तेरह जुलाई दो हज़ार बाईस को ये बात याद रखी, नोटिफिकेशन नंबर तीन, सेंट्रल टैक्स रेट। और इसमें क्या लिख दिया, अगर आप इस नोटिफिकेशन को पढ़ेंगे, अगर आप पे नोटिफिकेशन नहीं है तो आप मेरे से मांग सकते हैं ये नोटिफिकेशन, ठीक है, हमारी टीम टेलीग्राम पर दे देगी। और इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा कि भाई अब आप GTA के पास दो ऑप्शन है कि वो पाँच परसेंट भी टैक्स लगा सकता है, ढाई ढाई परसेंट करके, और छः छः परसेंट भी लगा सकता है, बारह परसेंट। तो सर दोनों ही फॉरवर्ड चार्ज में ऑप्शन आ गए क्या? यस, दोनों ही फॉरवर्ड चार्ज में ऑप्शन आ गए। तो सर इन दोनों में अंतर क्या हुआ? इन दोनों में अंतर क्या हुआ कि जो पाँच परसेंट वाला है उसमें GTA को यह बोल दिया कि अगर तुमने कोई ट्रक खरीदे या कुछ भी खरीदा तो हम तुम्हें आईटीसी नहीं देंगे। तुम्हारे सामने वाले व्यक्तियों को तो आईटीसी मिलेंगे, हमारे एग्जाम्पल में फिनटेक्स को, लेकिन अगर तुम्हें आईटीसी लेना है तो बारह परसेंट में जाना GTA, और अगर आईटीसी नहीं लेना तो किस में जाना, पाँच परसेंट में। अब यहां पे GTA फिर भड़क गया, कुछ GTA कहने लगे भाई हम नहीं देंगे टैक्स वैक्स, हमें तो आरसीएम वाला ही ठीक था। तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है आरसीएम वाला भी रहेगा।
लेकिन आरसीएम वाले में जो पहले पाँच परसेंट था वही पाँच परसेंट रहेगा। अब ये जो अमेंडमेंट आई, ये अमेंडमेंट कब आ गई जी? तेरह जुलाई को आ गई, और गवर्नमेंट ने कहा भाई साहब ये अमेंडमेंट आपको फॉलो करनी है, ठीक है। और जब आप GTA हो तो आपको साल के शुरुआत में ही बता देना है कि भाई आप पाँच परसेंट वाले फॉरवर्ड चार्ज में जाना चाहते हो या बारह परसेंट वाले में जाना चाहते हो। यहां पर इन्होंने क्या बोला कि भाई GTA खुद ही बता देगा कि आप फॉरवर्ड चार्ज में जाना चाहते हो, ठीक है ना, या आप कौन सा ऑप्शन लेना चाहते हो। Exercise the option for the GTA for GST, ठीक है ना, forward charge before the commencement of the year, ठीक है, ये चीज इन्होंने बता दी, ठीक है। अब ये वाली नोटिफिकेशन कब से अप्लाई हो गई? अट्ठारह जुलाई दो हज़ार बाईस से। अब GTA ये सारी चीजें कर रहा है, ये प्रैक्टिकल चल रहा है। लेकिन जो किताबें हैं, जितनी भी किताबें हैं या जो लोग पढ़ा रहे हैं, उन्होंने अभी तक ये बारह परसेंट का ऑप्शन रखा हुआ है और पाँच वाला रखा हुआ है। जो पाँच परसेंट का फॉरवर्ड चार्ज में आया ये ऑप्शन रखा ही नहीं। और इन्हीं किताबों को दे दिया जा रहा है बच्चों को पढ़ने के लिए कि अगर तुम्हारे मई में एग्जाम है तो भी यही किताबें पढ़ो, अगर तुम्हारे नवंबर तेईस में एग्जाम है तो भी यही किताबें पढ़ो। अरे भाई जब ये अमेंडमेंट जुलाई में आ गई तो आप स्टडी मटेरियल को चेंज कर दो ना, या आप कोई सप्लीमेंट्री स्टडी मटेरियल दे दो। इस चीज को समझो और हमेशा इस चीज को समझना कि जब GTA की बात आती है तो GTA में आरसीएम की जब बात आती है वो तभी आती है जब कोई सर्विस टैक्सेबल हो। अगर किसी सर्विस को एग्जेम्प्ट कर रखा है गवर्नमेंट ने, क्या कर रखा है? एग्जेम्प्ट, तो वहां पर कभी आरसीएम की बात आएगी नहीं। आरसीएम क्या है? टैक्स को कलेक्ट करने का एक मैकेनिज्म है। तो अगर टैक्स को कलेक्शन की बात आएगी वो तभी आएगी जब वो टैक्सेबल हो, चाहे वो एफसीएम में आएगी चाहे वो आरसीएम में। अगर कोई सर्विस एग्जेम्प्ट हो जाती है तो क्या आरसीएम की बात आएगी? आंसर इज नो, क्योंकि जब जिस सर्विस पे टैक्स ही नहीं है तो उसका कलेक्शन कैसे होगा। तो यहां पर कई लोग मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं बार बार, तो आपके सारे सवालों का जवाब देने के लिए हमने क्या करा है, GTA पे पूरा वेबिनार रख दिया। GTA के ऊपर पूरा वेबिनार है, अगर किसी ने अभी तक इसमें एडमिशन नहीं कराया तो करा लो, सारी जी GTA की क्वेरीज लेंगे। इसके अलावा हमारे हर वीक वेबिनार होते रहते हैं, कभी हाई कोर्ट जजमेंट पर, कभी GST नोटिस पर। अगर आपको ये ज्वाइन करने हैं तो आप पूरे साल की मेंबरशिप ले सकते हो, जिसमें चालीस पचास वेबिनार मिलेंगे आपको, मजे से ज्वाइन करो। और अगर आप ये सारी चीज़ें डिटेल में सीखना चाहते हो तो संडे टू संडे हमारा कोर्स भी चल रहा है, जिसमें अस्सी घंटे का कोर्स है। अगर आपने अभी तक इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो करा लो, ठीक है, आपको सारी चीज़ें ऐसे डिटेल में सिखाई जाएगी। और अगर आप एग्जाम दे रहे हो भाई तो संभल कर एग्जाम दो। सर क्यों कह रहे हो ऐसा? क्योंकि मार्केट में बहुत सारे टीचर्स, बहुत सारी बुक्स आपको गलत पढ़ा रही है। तो इसलिए हमने स्टूडेंट की भलाई के लिए सोचा है कि CA इंटर को पढ़ाना शुरू कर दे।
तो भाई अगर आप CA इंटर पढ़ना चाहते हो तो हमने उसका भी एक मार्च से बैच लॉन्च कर दिया है, ठीक है। लक्ष्मी नगर में ही होगा फेस टू फेस बैच, तो आप उसे ज्वाइन कर लो। आपके नियर डियर कोई भी हो आप उन्हें भी इस वाली वीडियो को भेज सकते हैं। तो आशा कर रहा हूँ कि GTA का काफ़ी कुछ मैंने आपको क्लियर कर दिया होगा। बाकी इस संडे के वेबिनार में और अपनी क्लास में हम इसे क्लियर कर देंगे। तो आप एक क्लास के लिए भी एनरोल करा सकते हो। सर एक क्लास के लिए भी? हाँ जी। आपको लगता है कि नहीं भाई अभी नहीं देने, तो एक क्लास के लिए भी आप एनरोलमेंट करा सकते हो, उसका भी ऑप्शन है। जैसे कि लेट सपोज इस संडे हम क्या पढ़ा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन पढ़ा रहे हैं और सेक्शन नाइन पढ़ा रहे हैं, तो आप एक क्लास में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, पूरा कोर्स करना चाहे पूरा कोर्स कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। आ, क्या आपका भी Confusion दूर हुआ या नहीं हुआ, ठीक है ना। क्योंकि ये चीज़ मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब आप पढ़ते हो तो पढ़ने में बहुत ज़्यादा Confusion हो जाती है। जैसे कि कई सर्विस एग्जेम्प्ट है, कई सर्विस GTA की एग्जेम्प्ट है, तो जो सर्विस एग्जेम्प्ट होती है कई लोग पूछते हैं इस पे GST कौन देगा। अरे जब एग्जेम्प्ट है तो बात ही क्यों कर रहे हो यार कि कौन देगा कौन नहीं देगा। क्लियर हुई मेरी बात? अगर क्लियर हुई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.